India में बहुत सारे ऐसे ecommerce सेलर्स हैं जिनको amazon और flipkart के बीच में हिडन डिफरेंस क्या है जो लोगों को नहीं दिखाई देता है, ये नहीं मालूम है। बहुत सारे ऐसे सेलर्स हैं जिनको ये बात तब पता चलती है जब वो चार से पाँच साल तक सेलिंग कर चुके होते हैं amazon इंडिया या flipkart इंडिया में। आज की ये वीडियो आपके लिए बहुत काम की होने वाली है क्योंकि आज मैं आपको कुछ ऐसे हिडन सीक्रेट बताने वाला हूं या हिडन लॉजिक या हिडन डिफरेंस बताने वाला हूं amazon इंडिया और flipkart इंडिया में, जिसको जानने के बाद आप बहुत आसानी से डिसाइड कर पाएंगे कि आपको फोकस amazon इंडिया पे करना है सेलिंग करने के लिए या flipkart इंडिया में करना है, और आपका जो सेलिंग कैरियर है वो कहाँ पे ब्राइट रहने वाला है और कहाँ पे आगे जाके आपको प्रॉब्लम फेस करनी पड़ सकती है। ये सारी बातें मैं आपसे डिस्कस करने वाला हूँ। यकीन मानिए अगर ये वीडियो आपने पूरा देखा और समझा तो अगर आप नए सेलर हैं या सेलिंग करने का मन बना रहे हैं तो ये आपके लिए बहुत हेल्पफुल रहेगी ये वीडियो, और आप बहुत आसानी से शुरुआत में ही डिसाइड कर सकते हो कि आपको amazon इंडिया पे फोकस करना है या flipkart इंडिया पे फोकस करना है, क्योंकि बहुत सारे ऐसे सेलर्स हैं जो मेजर डिफरेंसेस जो हैं वो तो जानते हैं, लेकिन बहुत सारे ऐसे डिफरेंस है जो बहुत सारे लोगों को नहीं मालूम है। तो चलिए इस वीडियो में आगे बढ़ते हैं। चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, वीडियो पसंद आए तो लाइक एंड शेयर करना बिल्कुल नहीं भूलिएगा। देखिए amazon और flipkart ये इंडिया में सबको मालूम है कि ये दोनों एक दूसरे के बहुत बड़े कंपटीटर्स हैं। कई बार आपने देखा होगा कि फेस्टिव सीजन्स में जो ये लोग सेल लगाते हैं ये डेट्स बहुत आगे पीछे करते हैं। मान लीजिए amazon ने कोई डेट अनाउंस कर दी तो flipkart क्या करेगा, सेम उसी डेट की रेंज में अपनी सेल्स को चलाएगा। अगर flipkart ने डेट पहले अनाउंस कर दी तो amazon भी वही डेट अनाउंस कर देगा। अगर flipkart ने अपनी डेट चेंज की तो flipkart के बाद amazon भी डेट तुरंत चेंज कर देगा। ऐसा कई बार देखने को मिला है कि कई बार तो ऐसा हुआ है कि तीन से चार बार इन्होंने अपनी डेट्स को शिफ्ट किया है फेस्टिव सीजन्स की सेल में, क्योंकि amazon इंडिया ये नहीं चाहता कि हमारा कस्टमर flipkart पे जाए और flipkart इंडिया भी ये नहीं चाहता है कि हमारा कस्टमर बेस amazon इंडिया पे जाके आइटम को सर्च करके परचेजिंग करे। ये बात काफ़ी हद तक सही है कि amazon इंडिया के और flipkart के बहुत सारे कस्टमर्स ऐसे हैं जो बंधे हुए हैं, मतलब वो amazon इंडिया से खरीदते हैं तो फिर वो amazon इंडिया पे ही उनको भरोसा है और वो अपने सारे प्रोडक्ट्स amazon इंडिया से ही खरीदते हैं। ऐसे flipkart के बहुत सारे कस्टमर्स हैं जो अपने सारे प्रोडक्ट्स flipkart से ही खरीदते हैं। तो ये तो आपको मालूम होगा। और साथ में ये सभी जानते हैं कि amazon के पास अपना खुद का कोरियर है एटीएस और flipkart के पास अपना कोरियर है ई कार्ट। अब ये दोनों कंपनीज अपने ही कोरियर से ऑपरेट करती हैं और उन्हीं सेलर्स को ज़्यादा वेटेज मिलता है या एडवांटेज मिलता है जो इन्हीं की कोरियर की सर्विसेज यूज करता है।
अब इसके बाद क्या है कि अगर आप ये सोच रहे हो कि amazon India या flipkart में कैटेगरी वाइज जो सेलिंग फ़ी है या कमीशन है वो अलग-अलग है, तो ऐसा बहुत रेयर है। ऑलमोस्ट इन दोनों ही मार्केट प्लेसेस का कैटेगरी वाइज जो कमीशन है या सेलिंग फ़ी है या रेफरल फ़ी है लगभग सेम है। उसके बाद करें कोरियर चार्जेस की बात, चाहे वो 500 ग्राम का हो या 1 केजी का हो, लमसम जो amazon India का चार्ज है वही flipkart का भी चार्ज है। मतलब कहने का ये है कि जो इनका फी स्ट्रक्चर है amazon India का या flipkart का, वो लमसम सेम है, अप्रॉक्सीमेटली सेम है, कुछ कैटेगरीज में थोड़ा मोड़ा वेरिएशन हो सकता है। तो डिफरेंस कहाँ पे है, सेलर्स को कंसंट्रेट कहाँ पे करना है, यहीं पे सबसे बड़ी मिस्टेक होती है। अब बात करते हैं जो एक बेसिक डिफरेंस है। amazon पहले दिन से ही अपने सारे नए सेलर्स को या सेलर्स को FBA सर्विसेज यूज करने का मौका देता है। मतलब अगर आप amazon India पे सेलिंग करते हैं तो पहले दिन से ही आप अपना सारा प्रोडक्ट amazon के गोडाउन में रख सकते हैं। उसके बाद आपकी टेंशन खत्म हो जाती है, आपकी तरफ से सारा ऑर्डर amazon प्रोसेस करने वाला है। flipkart में एफबीएफ की सर्विसेज अब तो फिलहाल बहुत जल्दी ही एक दो महीने में इनविटेशन आ जा रहा है और आप एफबीएफ की सर्विसेज यूज कर सकते हैं। बट अभी भी flipkart पे अगर आप नया अकाउंट क्रिएट करेंगे तो सेम डे आपको flipkart की वेयर हाउसेस सर्विसेज यूज करने का ऑप्शन आपको नहीं मिलेगा। शुरुआती दौर में आपको अपने गोडाउन से या अपने घर से या अपने ऑफिस से ही आइटम्स को शिप करना पड़ेगा ई कार्ट कोरियर की मदद से। उसके बाद क्या है, flipkart ये साफ कह चुका है कि हमारे यहाँ पे डिफरेंट सेलिंग टीयर्स हैं, आप जितना आगे के टीयर्स में जाओगे हम आपके प्रोडक्ट्स की विजिबिलिटी उतना बढ़ाते हुए चले जाएंगे। amazon India में ये कहीं नहीं लिखा गया है कि हम जो टीयर्स हैं उनके हिसाब से प्रोडक्ट्स की विजिबिलिटी को डिसाइड करते हैं। amazon में ये कहीं नहीं लिखा है कि हम टीयर्स के हिसाब से विजिबिलिटी डिसाइड करते हैं, वहां पे सबको इक्वल विजिबिलिटी मिलती है, ऐसा amazon India का क्लेम करना है या उनका कहना है। अब यहाँ पे क्या है, चूंकि flipkart कहता है कि हम टीयर्स के हिसाब से विजिबिलिटी देते हैं, तो जाहिर सी बात है जब कोई नया सेलर आएगा तो शुरुआती दौर में उसको थोड़ा स्ट्रगल करना पड़ेगा, थोड़ा सेलिंग प्राइस को कम रखना पड़ेगा, थोड़ा सा स्पॉन्सर एड चलाने पड़ेंगे, जिससे उसको थोड़ी बहुत सेल्स मिल जाए और वो आगे के टीयर्स में जा सके। amazon India पे क्या है, वहां पे ऐसा कुछ भी मेंशन नहीं किया गया है। पहले दिन से ही आपके प्रोडक्ट्स को विजिबिलिटी मिलती है, कैटेगरी आपकी कौन सी है इस पे कोई मतलब नहीं रखा गया है। लेकिन flipkart पे इसका बहुत बड़ा मायने है, इसीलिए flipkart पे आपको शुरुआत से ये कोशिश करनी है कि थोड़ा सा सेलिंग प्राइस पे कंप्रोमाइज करके कुछ दिनों के लिए ज़्यादा ऑर्डर्स आप ले लें, जिससे आप आगे के टीयर्स में जाने लगे।
इसके बाद असली गेम अब यहाँ से स्टार्ट होता है और यहाँ पे बहुत सारी ऐसी बातें हैं या डिफरेंसेज हैं या सीक्रेट्स हैं जो बहुत सारे सेलर्स को नहीं मालूम है, जो कि उनके ecommerce business में चार चांद लगा सकता है। अब है क्या कि flipkart पे जब आप लिस्टिंग्स करते हैं तो वहाँ पे क्यूसी होता है, जिसको करने में एक से दो घंटे भी लग सकते हैं, चौबीस घंटे भी लग सकते हैं। लेकिन एक बार अगर आपकी लिस्टिंग्स का क्वालिटी चेक हो गया, आपकी लिस्टिंग्स क्यूसी अप्रूव हो गई या क्यूसी पास हो गई, याद रखिएगा, फिर आप बिल्कुल टेंशन फ्री हो जाइए। 99% केसेस में कभी भी flipkart उस लिस्टिंग्स को डाउन नहीं करने वाला है, ये कह के कि इसका टाइटल गड़बड़ है या इसकी इमेज आपने कॉपी की है या इमेज बेकार है या ये गड़बड़ है, ऐसा flipkart पे बिल्कुल नहीं होता है। और amazon पे ये चीज़ बहुत ज़्यादा है। क्यों? क्योंकि amazon पे क्यूसी का कोई प्रोसेस नहीं है। आप लिस्टिंग्स करिए, पंद्रह मिनट के अंदर amazon क्लेम करता है कि आपके लिस्टिंग्स हमारे पोर्टल पे मीन्स amazon डॉट इन पे लाइव हो जाती है कस्टमर्स के परचेजिंग करने के लिए। तो यहाँ पे कोई क्यूसी का सिस्टम नहीं है और यही amazon इंडिया सेलर्स के लिए सबसे बड़ी हेडक है। क्यों? पता लगा आपने लिस्टिंग्स की और अचानक से आपके ऑर्डर्स आने लगे, आपकी लिस्टिंग्स चलने लगी है, लेकिन फिर क्या पता लगा कि एक महीने बाद आपको एक मैसेज आया, मेल आया या आपका मेल भी नहीं आया और आपकी वो लिस्टिंग सप्रेस हो गई, ये कह के कि इसकी इमेज हमारी गाइडलाइन को फॉलो नहीं कर रही है या इसका बुलेट पॉइंट अपना जो मेरा गाइडलाइन है, स्टाइल गाइडलाइन, उसको फॉलो नहीं कर रही है, या आपने इमेज कहीं से कॉपी की है, इस लिस्टिंग को ही परमानेंटली हम बंद कर रहे हैं, या आपने जो ये लिस्टिंग की है, ये जो प्रोडक्ट है ये काउंटरफेट है किसी दूसरे सेलर के प्रोडक्ट का, मीन्स आपका प्रोडक्ट नकली है। तो फिर यहाँ पे amazon इंडिया सेलर्स के लिए बहुत बड़ी हेडक होती है, जो कि flipkart में बिल्कुल नहीं होती, 99% नहीं होती है, ये आप बिल्कुल समझ लीजिए। उसके बाद क्या होता है कि flipkart में जब आगे के टीएस में आप चलते हैं तो आपकी विजिबिलिटी बढ़ती हुई चली जाती है और flipkart की एल्गोरिथम इस तरीके से डिजाइन की गई है कि जब आप आगे के पावदान पे चलते हैं तो आपको अचानक से कभी नीचे खींचा नहीं जाएगा। मतलब अगर आपकी सेल्स वेलोसिटी बढ़ चुकी है और पर डे आप एक लाख रुपए की सेल करते हैं तो थोड़ा 10 से 20% का तो डाउनफॉल चल सकता है, बट flipkart पे ऐसा नहीं होता कि एक दिन आपने एक लाख बेचा और अगले दिन आपकी सेल बीस हज़ार तीस हज़ार हो गई। लेकिन amazon इंडिया का कोई भरोसा नहीं है। amazon पे आप प्रीमियम हैं, आप एडवांस हैं, आप बेसिक हैं, कोई फर्क नहीं पड़ता। हो सकता है कि आपकी लिस्टिंग्स अच्छा कर रही हो और आप पर डे का एक लाख रुपए बेच रहे हो, उसके बाद अचानक से बैक एंड से आपकी लिस्टिंग्स की विजिबिलिटी को रातों रात डाउन कर दिया गया, आप दस हज़ार पे आ गए, आप बीस हज़ार पे आ गए, तीस हज़ार पे आ गए। मीन्स amazon इंडिया की एल्गोरिथम आजकल तो पिछले दो सालों से बहुत ज़्यादा इनकंसिस्टेंट परफॉर्म कर रही है। ये हम नहीं, ये सेलर्स की वाइस कहती है।
मतलब अगर आप amazon या flipkart पे 5-10 साल से सेल कर रहे होंगे ना, तो ये जो मैं हिडन डिफरेंस बता रहा हूँ जो लोग जनरली नहीं बताते हैं, ये आपको समझ में आ रहा होगा और आप इससे कनेक्ट कर पा रहे होंगे। तो ये बात जान लीजिए, amazon India में कोई गारंटी नहीं है कि अगर आप पर डे 1 लाख बेचते हैं तो ये सेल्स 10-20% ही वेरिएशन में हो सकता है, हो सकता है 50, 60, 70% वेरिएशन आ जाए आपकी सेल्स में, जो कि amazon India सेलर्स के लिए बहुत बड़ी मुसीबत है या बहुत बड़ी हेडेक है। उसके बाद क्या है कि आप flipkart पे जब लिस्टिंग्स करते हैं तो flipkart एक बार क्यूसी अप्रूव करने के बाद आपसे ये कभी नहीं कहेगा कि ये बुलेट पॉइंट गलत है, मेरी गाइडलाइन को फॉलो नहीं कर रहा है, या ये सर्च टर्म्स गलत हैं, या डिस्क्रिप्शन आप गलत लिख रहे हैं, इसमें किसी दूसरे सेलर का डिस्क्रिप्शन आप कॉपी कर रहे हैं। flipkart आपसे ये कभी नहीं करेगा कि ये जो प्रोडक्ट है ये इनऑथेंटिक है, कुछ भी नहीं होगा। बट amazon में बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम है, खासकर जो न्यू कमर्स हैं या जो स्मॉल या मीडियम स्केल बिजनेस में, कई बार उनको सस्पेक्टेड आईपी वायलेशन की वार्निंग आ जाती है और सस्पेक्टेड आईपी वायलेशन में ही उनके प्रोडक्ट को बंद कर दिया जाता है और उनको वार्निंग दे दी जाती है। बट flipkart में ये वार्निंग फार्निंग का कोई झंझट नहीं है, आप रिलैक्स होकर सेलिंग कर सकते हैं। इसके बाद flipkart पे क्या है कि flipkart पे अगर आपने एक बार गेटेड ब्रांड करा दिया, गेटेड ब्रांड के लिए कैसे अप्लाई करते हैं इसके लिए मैं बहुत पहले वीडियो बना चुका हूं, मेरे चैनल पे आपको मिल जाएगी। तो एक बार अगर आपको गेटेड ब्रांड अप्रूवल मिल गया तो flipkart पे फिर आपकी लिस्टिंग्स में कोई भी दूसरा सेलर कुछ भी कर ले, मैप नहीं कर सकता है। बट amazon में अब आजकल ऐसा कुछ भी नहीं रह गया है। आपने ब्रांड रजिस्ट्री ले ली है, आपका रजिस्टर्ड ट्रेडमार्क है, फिर भी कई केस में ऐसा देखा गया है कि सेलर्स में मैपिंग हो जाती है। फिर जब सेलर्स amazon में कंप्लेन रेज करते हैं तो कई बार amazon हटा भी देता है दूसरे सेलर को, और कई बार ये कहता है कि आपको ट्रांसपेरेंसी लेना पड़ेगा। क्यों? क्योंकि amazon इसमें भी पैसे कमाता है अपने सेलर से ट्रांसपेरेंसी कोड को बेच करके। तो वो ये चाहता है अंदर से कि लोग आपस में मैप करें जिससे हमारी ट्रांसपेरेंसी सेलिंग हो, क्योंकि एक बार आपने ट्रांसपेरेंसी ले ली तो आप जितने प्रोडक्ट शिप करेंगे सब में वो कोड अप्लाई होता है, सबकी कुछ कॉस्टिंग होती है, तो उसके बाद फिर आप में मैपिंग नहीं हो पाएगी। flipkart इंडिया में क्या है, एक बार आप आगे के पावदान पे गए तो ज़्यादा चांसेज हैं अगर आपका प्रोडक्ट अच्छा परफॉर्म कर रहा है, आप कस्टमर से चीटिंग नहीं कर रहे हैं, तो आप हमेशा आगे ही रहने वाले हैं, आपको पीछे मुड़ के नहीं देखना पड़ेगा। लेकिन amazon में ऐसा कुछ भी नहीं है। amazon में आज आप किंग हैं, कल हो सकता है आप रोड पे आ जाएं। क्यों? क्योंकि वहां पे amazon अपनी सेलिंग पॉलिसीज में लगातार बदलाव कर रहा है और पिछले 2-3 सालों में देखा गया है कि amazon अपनी एल्गोरिथम को बहुत ज़्यादा चेंज कर रहा है, लेकिन flipkart में ऐसा नहीं होता है। या यूं कहूं तो flipkart की एल्गोरिथम amazon के कंपैरिजन में बहुत ज़्यादा अच्छा परफॉर्म करती है अपने पुराने होते हुए सेलर्स के लिए या अपने लॉयल सेलर्स के लिए।
आगे बात करते हैं, क्योंकि ये डिफरेंसेस आप जल्दी नहीं सुनेंगे, ये वही लोग आपको बता सकते हैं जो 8, 10, 15 साल इन मार्केट प्लेसेस पे सेलिंग की हो। flipkart पे अगर आप रिटर्न रेट की बात करते हैं, रिफंड रेट की बात करते हैं, तो कुछ कैटेगरी में ये amazon से ज़्यादा रहने वाला है और amazon पे थोड़ा सा flipkart के कंपैरिजन में रिटर्न या रिफंड कम है, तो ये भी बात आपको ध्यान में रखनी है। अब बात करते हैं flipkart पे अगर आपने लिस्टिंग्स की हुई हैं, आपका ब्रांड गेटेड है, तो आप सेलिंग करिए, कभी भी आपकी लिस्टिंग्स को बैक एंड से सप्रेस नहीं किया जाएगा या उसको ट्रुंकेट नहीं किया जाएगा। बट amazon में कुछ भी हो सकता है। amazon में इसकी एक टीम है जो आपके बहुत बिकते हुए आइटम को भी कई बार पीछे से उसकी सर्चेबिलिटी को चेंज कर देते हैं। मतलब अचानक वो टॉप पे रैंक कर रहा है, फिर वो बॉटम पे चला जाएगा, क्योंकि amazon में मैनुअल हैम्परिंग बहुत ज़्यादा होती है सेलर्स के प्रोडक्ट में, लेकिन मैनुअल हैम्परिंग flipkart में बहुत ना के बराबर है। तो इसका एडवांटेज आपको flipkart पे मिलेगा। बट amazon में कौन सा प्रोडक्ट आपका टॉप पे रैंक कर रहा है, फिर वो वहाँ से बिल्कुल ही रैंक करना बंद कर दे, इसकी कोई गारंटी नहीं है। ये कई बार देखने को मिला है कि amazon टॉप सेलिंग प्रोडक्ट्स को हैम्पर करने लगता है और अपने प्रोडक्ट्स को वेटेज देने लगता है। अब आगे जो मेजर डिफरेंस है वो भी ध्यान से समझिएगा। flipkart के अपने कुछ ब्रांड्स हैं, वो भी जब कोई टॉप सेलिंग प्रोडक्ट होता है तो उसी तरीके का प्रोडक्ट कॉपी करके अपने ब्रांड से बेचता है। amazon भी यही करता है, लेकिन amazon flipkart से बहुत ज़्यादा लेवल पे ये काम करता है। flipkart 20% है तो amazon 80% ये काम करता है। मतलब amazon पे आप लॉन्ग टर्म में ज़्यादा हैम्पर किए जाएंगे। क्यों? जो प्रोडक्ट आपका आउटस्टैंडिंग परफॉर्म कर रहा होगा, जरूर कुछ दिनों में amazon उस प्रोडक्ट को अपनी ब्रांड से या मिलता जुलता प्रोडक्ट अपनी ब्रांड से बेचता हुआ दिखाई देगा amazon डॉट इन पे। और जैसे ही amazon आपसे मिलता जुलता प्रोडक्ट लॉन्च करेगा, आप वैसे ही खुद देख पाएंगे कि आपके उस प्रोडक्ट की सेल लगातार कम होती चली जाएगी, या हो सकता है उस प्रोडक्ट को उस प्रोडक्ट का जो डिटेल पेज है उसको रिमूव ही कर दिया जाए सस्पेक्टेड आईपी वायलेशन में डाल करके। इसलिए amazon का कोई भरोसा नहीं है। और amazon पे जितने पुराने सेलर्स हैं वो सब क्लेम करते हैं कि भाई amazon बहुत ज़्यादा चीटिंग करता है और हमारे टॉप सेलिंग प्रोडक्ट्स को कॉपी करके मिलता जुलता प्रोडक्ट बना के कभी amazon ब्रांड से, कभी amazon बेसिक्स ब्रांड से, इनकी हजारों तो ब्रांड हैं, ये खुद ही बेचने लगता है, फिर दूसरे को बेचने नहीं देता है और अपनी विजिबिलिटी को टॉप पे रखता है। flipkart में ये चीज़ सिर्फ 20% है। अगर आप 100% में डिवाइड करें तो amazon पे 80% है, flipkart पे 20% है, जो कि आप समझ सकते हैं कि एक सेलर के लिए कितना ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। flipkart पे अकाउंट हेल्थ या उनकी जो पॉलिसीज हैं वो ठीक हैं, मतलब मैनेजेबल है, सेलर आराम से उनको फॉलो करिए, अगर आप चीटिंग नहीं कर रहे तो कोई प्रॉब्लम नहीं। बट amazon पे आए दिन नई नई पॉलिसी आती जा रही। amazon का अकाउंट हेल्थ आप जाके देखेंगे तो आप पाएंगे कि वहाँ पे इतने तरीके के वायलेशन मेंशन है कि ऐसा लगता है कि आप की गर्दन कभी भी कट सकती है। क्यों? कोई भी वार्निंग कभी भी आ सकती है। और amazon पे copyright infringement, trademark infringement, intellectual property violations, इतनी कंप्लेंट्स, कई बार बहुत ज़्यादा कंप्लेंट्स आती है। क्यों? amazon किसी भी थर्ड पार्टी की कंप्लेन लेकर के आपको वार्निंग दे सकता है। flipkart पे ऐसा बिल्कुल नहीं होता है। तो I hope आप समझ रहे होंगे कि आपके लिए कौन सा बेटर रहने वाला है। अगर आप मेरा ओपिनियन माने तो amazon और flipkart अगर आप दोनों को लेके चल रहे हैं साथ पे, तो आप याद रखिए flipkart लॉन्ग टर्म में आपका साथ देगा और आपको कभी जल्दी डिमोट नहीं करेगा। लेकिन amazon India पे ये कोई गारंटी नहीं है कि लॉन्ग टर्म में आपका कैरियर अच्छा चलने वाला है या नहीं चलने वाला है। मीन्स amazon की इंटरनल टीम आपको सपोर्ट करने वाली है या नहीं करने वाली है। और साथ में flipkart पे बस थोड़ा सा क्या है कि यहाँ पे थोड़ा रिटर्न रेट आपको ज़्यादा दिखाई दे सकता है amazon India के कंपैरिजन में, और flipkart में शुरुआती दौर में आपको थोड़ा स्ट्रगल करना पड़ेगा ऑर्डर्स को ले आने के लिए। वो भी आप कर सकते हैं सेल प्राइस को थोड़ा सा डाउन करके, थोड़े कैंपेन चला के। amazon इसमें थोड़ा बेटर परफॉर्म करता है, बट amazon पे प्रॉब्लम ये है कि इनकी एल्गोरिथम इनकंसिस्टेंट है, कब आपको उठाएगी कब आपको गिराएगी ये किसी को समझ में नहीं आता है, जो कि flipkart में काफ़ी हद तक बहुत अच्छा परफॉर्मेंस है। जैसे जैसे आप आगे बढ़ते जाएंगे फिर आप आगे ही बढ़ते हुए चले जाएंगे। I hope आप इन पॉइंट्स को समझ करके अपने ecommerce business डिसीजन को ले पाएंगे और आप खुद डिसाइड कर पाएंगे कि आपको कहाँ पे ज़्यादा फोकस करना चाहिए। आप सेलिंग दोनों पे एक साथ स्टार्ट कर दीजिए, लेकिन जो मैंने बातें बताई है ना, इसको ध्यान में रख के आप काम करिएगा। अदरवाइज पता लगा आप amazon India पे ही सेल कर रहे थे, फिर अचानक से आपको लगा कि यार ये तो मेरा अकाउंट सस्पेंड हो जाएगा या मेरे प्रोडक्ट्स को तो amazon कॉपी करके खुद ही बेचने लगा, अब मैं क्या करूं। फिर आप flipkart पे आएंगे तो लेट हो जाएगा। इसीलिए इन दोनों पे एक साथ स्टार्ट करिए, जो मैंने बातें बताई उसको ध्यान में रखिए। और आज के ज़माने में सक्सेस वही सेलर है जो दोनों पे पूरा फोकस दे रहा है और flipkart को और तेजी से आगे बढ़ा रहा है। क्यों? flipkart पे अगर एक, एक बार आपकी सेल्स वेलोसिटी इंक्रीज हो गई एल्गोरिथम से तो जल्दी डिक्रीज नहीं होती है। तो इन बातों को ध्यान में रखिए, ये आपके ecommerce business को ग्रो करने में आपको बहुत मदद करेंगी। इस वीडियो में इतना ही, उम्मीद करता हूँ वीडियो पसंद आई होगी। Thank you so much for watching.